हरे कृष्णा, आप देख रहे हैं True Media का ज्योतिष विज्ञान। जब भी किसी चीज़ को उपहार में कोई चीज़ दी जाती है तो उसकी पसंद और नापसंद के बारे में ज़रूर सोच लेते हैं। ऐसा माना जाता है कि उपहार किसी को भी ऐसे ही देना चाहिए जो उसके इस्तेमाल आ सके और जिसका पूरा लाभ वह उठा सके। अक्सर हम किसी भी अवसर पर उपहार को भगवान की मूर्ति या तस्वीर दे देते हैं। यही नहीं, कई लोग तो लड्डू गोपाल को भी उपहार में दे देते हैं। दरअसल हम घर में लड्डू गोपाला की स्थापना करते हैं और नियमित सेवा करते हैं और अपने परिजन को भी उपहार में लड्डू गोपाल की मूर्ति देते हैं, जिससे उनके घर में भी आशीर्वाद बना रहता है। लेकिन क्या आपने कभी यह सोचा है कि ऐसा करना ठीक है या नहीं? चलिए जानते हैं इस बारे में विस्तार से। अगर हम ज्योतिष की माने तो घर में लड्डू गोपाल की स्थापना करना बहुत शुभ माना जाता है और इनकी स्थापना के बाद इनकी नियमित सेवा और भोग लगाने के विधान है। ऐसी मान्यता है कि ये श्री कृष्ण का बाल रूप है, इसलिए इनकी सेवा छोटे बच्चे की तरह करनी चाहिए, जिससे आपको पूजा का पूरा फल प्राप्त हो सके। वहीं आप लड्डू गोपाल की मूर्ति किसी ऐसे व्यक्ति को दे देते हैं जो उनकी पूजा ठीक तरीके से ना करे या फिर उन्हें उचित भोग अर्पित ना करे, तो यह निश्चित है कि आपके लिए शुभ नहीं माना जाता। भूल कर भी लड्डू गोपाला की मूर्ति किसी ऐसे व्यक्ति को उपहार में ना दें जो उनकी सेवा करने में असमर्थ हो। इसके साथ ही आपको लड्डू गोपाल को ऐसी जगह भी नहीं देनी चाहिए जहां मांस मदिरा का सेवन हो या फिर तामसिक आहार बनता हो। ऐसे में लड्डू गोपाल गिफ्ट करने से उनका अपमान होता है। यदि आपके अपने घर में मंदिर में लड्डू गोपाल की स्थापना की गई है तब आप उन्हें किसी भी परिस्थिति में किसी दूसरे को नहीं देना चाहिए। दरअसल जब हम घर में मंदिर में कृष्ण जी की बाल स्वरूप की स्थापना करते हैं तो उन्हें किसी दूसरे के घर भेजना अपने प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने जैसा होता है। दरअसल किसी भी मूर्ति की स्थापना करते समय उनकी प्राण प्रतिष्ठा की जाती है और उसमें भगवान के प्रवेश का आह्वान किया जाता है। इसलिए अपने घर में स्थापित कोई भी मूर्ति किसी अन्य को ना दें और प्राण प्रतिष्ठा वाली मूर्ति भी किसी को उपहार में ना दें, क्योंकि जो सेवा आप कर, करेंगे और जो सेवा भाव आपके भीतर होगा वो जिसको हम उपहार में दे रहे हैं वो करें ना करें तो उसका नुकसान हमें स्वयं झेलना पड़ेगा। दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स में अवश्य बताएं। जिन साथियों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। हरे कृष्णा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।